चलिए, वक्त हो गया है आपको आज का पहला महा उपाय बताने का। क्या शादी नहीं हो रही है आपकी? बार बार शादी में परेशानी आ जाती है। जब भी लड़का देखने जाएं उससे पहले ये उपाय करके जाएं। स्फटिक, पारद या पीतल से बने गणेश जी की मूर्ति लें। इसे पीतल की थाली में रखकर घर की पश्चिम दिशा की ओर स्थापित करें। गणेश जी की जल, चंदन, अक्षत, फूल, दूर्वा, धूप दीप से पूजा करें। ओम गण गणपते नमः, इसका जितनी बार हो सके आंख बंद करके जाप करें। अगर ज्यादा जाप नहीं भी कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, 21, 51 या 108 बार तो जाप कर ही सकते हैं। जाप करें और साथ में भोग में दो मोतीचूर के लड्डू चढ़ाएं। पूजा के बाद लड्डू बच्चों में बांट दें और गणेश जी को चढ़ाई दूर्वा, जो आपने दूर्वा चढ़ाई, लड़की के पिता जब भी लड़का देखने जाएं अपनी राइट पॉकेट में रख लें। अब आपको आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये बता देती हूँ। क्या बार बार कोई बुरी नजर लगने में आपको लगाने में सफल हो जाता है, मतलब आपको बार बार बुरी नजर लग जाती है। ऐसे में सैटरडे या संडे को एक पुराना झाड़ू, चप्पल या फिर सैंडल लें। इनमें से जो भी चीज लें उससे सात बार क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जिसे बुरी नजर लगी है उसके ऊपर घुमा दें। फिर इस झाड़ू, चप्पल या सैंडल को 21 बार जमीन पर पटके, फिर उसे सुनसान जगह पर छोड़ाएं। बुरी नजर से बचाव होगा। अब जानते हैं आज का तीसरा महा उपाय। क्या घर में लक्ष्मी जी की सदा कृपा बनी रहे ये चाहते हैं? ऐसे में एक लाल रंग की थैली में केसर की दो कलियां और थोड़े से गेहूं डालकर घर के मंदिर में रखें। जब गेहूं पिसवाने जाएं या बाजार से आटा खरीद कर लाएं तो तुलसी के 11 पत्ते थैली के सामान में मिला दें। ध्यान दें, आटा केवल सोमवार को या फिर शनिवार को ही पिसवाना है। थैली को दोबारा यूज कर सकते हैं। घर में लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहेगी। अब चौथे महा उपाय को जान लेते हैं। क्या चेहरे पर मुहासे बहुत हो गए हैं जिसे ठीक करना चाहते हैं? थोड़ी सी नीम की पत्तियां, थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियां, गेंदे की फूल की पंखुड़ियां, इन सबको किसी बर्तन में रखें। इनमें थोड़ा सा पानी डालकर तब तक उबालें जब तक इन सब का एसेंस पानी में ना आ जाए। ठंडा होने पर इन सबको अच्छी तरह से मसल लें। इस मिक्सचर को किसी बोतल में भरकर रख लें। कुछ दिन लगातार इस मिक्सचर को कॉटन से मुहासों पर लगाएं। चेहरे के मुहासे कम होने लगेंगे।
अब आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय जानते हैं। क्या पत्नी के साथ रिश्ते अच्छे नहीं हो रहे हैं? गोरोचन में पानी मिलाकर पेस्ट बनाएं। इस पेस्ट से भोजपत्र पर किसी भी पेड़ की टहनी से इस यंत्र को बनाएं। इसे फोल्ड कर कर गोल्ड, सिल्वर या तांबे के लॉकेट में रखकर किसी भी धागे से हस्बैंड या वाइफ दोनों में कोई भी गले में या बाजू में पहन ले। इस उपाय को पति को करना होगा।